एनएच बावन ढाढर के पास दूधवाखारा पुलिस ने कार से जब्त किया डोडा पोस्त। पुलिस को देखकर तस्करों ने भगाई कार। Churu की दूधवाखारा पुलिस ने डीएसटी टीम के साथ बुधवार को कार्रवाई करते हुए एनएच बावन ढाढर गांव के पास एक कार से डोडा पोस्त जब्त किया है। ऑपरेशन फ्लश आउट और ऑपरेशन हंटर के तहत कार्रवाई करते हुए पुलिस ने पंजाब नंबर की कार से 30 किलो डोडा पोस्त बरामद किया है। दूधवाखारा पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक कार्रवाई के दौरान पुलिस से बचने के प्रयास में तस्करों ने अपनी कार को अंधाधुंध दौड़ा दिया, जिससे उनकी कार सामने से आ रही दूसरी कार से टकरा गई। इससे दोनों तस्कर गंभीर घायल हो गए, जिनका फिलहाल जिला अस्पताल में इलाज चल रहा है। दूधवाखारा थाना अधिकारी अलका बिश्नोई ने बताया कि हादसे के बाद घायलों को जिला अस्पताल पहुंचाया गया और फिर कार की तलाशी ली गई तो कार की डिग्गी में रखे दो कट्टों में 30 किलो डोडा पोस्त मिला। पुलिस ने कार और डोडा पोस्त को बरामद कर लिया है। वहीं दोनों तस्करों को अस्पताल में राउंड अप कर लिया। घायल पंजाब के भटिंडा निवासी कुलवीर सिंह और सुखविंदर सिंह को इलाज करवाने के बाद गिरफ्तार किया जाएगा। पुलिस द्वारा पकड़े गए डोडा पोस्त की बाजार कीमत करीब डेढ़ लाख रुपए बताई जा रही है।